अयोध्या में भगवान राम का भव्य मंदिर बनाने से कांग्रेसी भी खुश नजर आ रहे हैं। डोईवाला में भी अयोध्या से आए अक्षत कलश की यात्रा निकाली गई और लोगों को अयोध्या आने का निमंत्रण दिया गया।
अयोध्या में भव्य राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। मंदिर के प्रथम तल में 22 जनवरी को भगवान श्री राम की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की तैयारी में मंदिर समिति जुट गई है। इसी बीच डोईवाला में भी अयोध्या से पूजित अक्षत कलश के साथ भगवान राम, लक्ष्मण, सीता और हनुमान जी की शोभा यात्रा हिंदू संगठनों द्वारा निकाली गई, जिसके बाद बड़ी संख्या में राम भक्त शामिल हुए। डोईवाला बाजार में राम भक्त और शोभा यात्रा पर लोगों ने फूलों की बारिश कर स्वागत किया। महिलाओं ने भी अक्षत कलश शोभा यात्रा में बढ़ चढ़कर भाग लिया। इस यात्रा में कांग्रेस के लोग भी शामिल हुए और राम मंदिर बनने का स्वागत किया।
प्रभु श्री राम का मंदिर का सुमुहूर्त 22 जनवरी 2024 को होने वाला है और उसी संदर्भ में पूरे देश भर में अक्षत कलश यात्रा का जो आयोजन हो रहा है, आज हमारे डोईवाला क्षेत्र में अक्षत कलश यात्रा का आयोजन हो रहा है। सभी डोईवाला वासियों का सौभाग्य है कि हमारे डोईवाला क्षेत्र में अक्षत कलश यात्रा आई है। सभी उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें, मेरी यही कामना है। बहुत ज़्यादा उत्साह है, अभी आपने देखा ही है, अभी शोभा यात्रा अक्षर अक्षय कलश यात्रा की हो रही थी तो उसमें हजारों की सैकड़ों की संख्या में, हजारों की संख्या में श्रद्धालुगण उपस्थित थे। हमारी राम हमको राम मंदिर की बहुत खुशी है और उसी उपलक्ष्य में हमने 12 जनवरी से लेकर 22 जनवरी तक एक भव्य राम कथा का आयोजन किया है और जिसमें हमारे महाराज आदित्यानंद महाराज जी अपने मुखारविंद से राम कथा का हमें श्रवण कराएंगे और 22 जनवरी को जिस दिन अयोध्या में राम मंदिर का मुहूर्त है, उस दिन दुर्गा चौक भानियावाला पर उस कथा का विराम होगा और उसी दिन भंडारा भी होगा।
आप देख रहे हैं dakhal news.